Hey aspirants, welcome back to professional banking. स्वागत है आप सभी का, कैसे हैं आप सभी? तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हो कि इस वीडियो में मैं आपके साथ द हिंदू के कुछ इंपॉर्टेंट daily vocabs का डिस्कशन करता हूं, तो उसी सिलसिले को कंटिन्यू रखेंगे और आज Day 78 है जिसमें हम एंटर कर चुके हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और देखते हैं वीडियो में क्या है। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर दो, वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मैं मत भूलना, ठीक है। और एक इन्फॉर्मेशन देता हूँ कि मैं इसी वोकैब की शाम को रात में दस बजे लाइव आता हूँ, वहाँ पे हम रिवीजन करते हैं, daily vocab रिवीजन। अभी मैं शेड्यूल लगा दूंगा तो आप उस पर नोटिफाई मी का जो आइकन होता है उस पर क्लिक कर देना, ठीक है, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए, ठीक। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो, देखते हैं क्या है वीडियो में। तो आज अगर हम बात करें, जो हमारे पास पहला वर्ड है वो है स्टिपुलेट। स्टिपुलेट का क्या मतलब होता है, एक सेकंड रुकिए मुझे दीजिए, बस पेन ले लूँ अपना। स्टिपुलेट का क्या मतलब होता है, पहले तो एक वर्ब होती है, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, to say exactly and officially what must be done, मतलब एक आदेश देना कि क्या करना है, एग्जैक्टली क्या होना चाहिए इस पर्टिकुलर सिचुएशन में, इस पर्टिकुलर टाइम पे क्या चीज़ें नेसेसरी हैं, क्या चीज़ें ज़रूरी हैं, क्या चीज़ें होनी चाहिए, तो ये आदेश देना, ठीक है, आप कह सकते हो। एक शब्द में कहें अगर हम तो आधिकारिक तौर पर कहना, मतलब ऑफिशियली किसी बात को कहना, ठीक है, वो होता है स्टिपुलेट करना, ठीक। Synonym की बात करें तो डिमांड करना या इंस्ट्रक्ट करना। एंटोनिम की बात करें तो कंफ्यूज रहना या स्पूफ्ड रहना। स्पूफ्ड रहने का मतलब भी होता है कंफ्यूज रहना, असमंजस में रहना टाइप कह सकते हो आप, ठीक है। बात करें सेंटेंस में से कैसे यूज किया गया है, तो the the law stipulates that that all school must be inspected every three year. Three year जो लॉ है वो स्टिपुलेट करता है, ये कहता है आधिकारिक तौर पे कि जो स्कूल्स हैं उनको हर तीसरे तीन साल पे इंस्पेक्ट करना चाहिए, इंस्पेक्शन उनका करना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, अगला जो वर्ड है वो है टेपिड। टेपिड एडजेक्टिव होता है। इसका क्या मतलब होता है, इसका मतलब होता है marked by an absence of enthusiasm और कन्विक्शन, मतलब अब आ, किसी एंथुजियाज्म का या आप कह सकते हो कि उत्साह का या किसी चीज़ की कमी होना ना, एंथुजियाज्म की कमी होना। तो एंथुजियाज्म की कमी होती है तब क्या होता है, एंथुजियाज्म की कमी होती है तो काम ढंग से नहीं होता है, ठीक है। तो टेपिड, टेपिड मतलब लैक ऑफ एंथुजियाज्म, आप सिंपली वर्ड में इसको कह सकते हो, ठीक है। एक शब्द में कहें तो उत्साहहीन होना, उत्साह ना होना, जोश ना होना, ठीक है। Synonym की बात करें तो एपैथेटिक हो जाएगा और लूक वॉर्म हो जाएगा, ठीक है। इसके Synonyms. एंटोनिम की बात करें तो एंथुजियास्टिक है और पैशनेट हो जाएगा। बात करें सेंटेंस में इसको कैसे यूज किया गया है तो I got a tepid response to my suggestion. मैंने मेरा जो मतलब जो मैंने जो सजेशन दिया था उस पर मुझे बहुत ही नॉर्मल सा रिस्पॉन्स मिला। मतलब जैसे मैंने आपको कोई सजेशन दिया कि आप ये किया करो वो किया करो, और आपने रिस्पॉन्स ही नहीं दिया उस पर, आप आते ही नहीं उस चीज़ में, तो बहुत टेपिड सा उत्साहहीन रिएक्शन मुझे मिला उस चीज़ का, ठीक है। ऐसा इस सेंटेंस में बोला गया। चलिए आगे देखते हैं, अगला जो वर्ड है वो है ओवरशूट। ओवरशूट एक वर्ब होती है, इसका क्या मतलब होता है, एक मिनट, ओवरशूट एक वर्ब होती है, ठीक है। इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है कि टू गो ओवर बियॉन्ड और अबव, किसी चीज़ के परे चले जाना। मैं कल ही बता रहा था, कल शाम वाली क्लास में, कि ओवरशूट बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है और आज ये आ गया, ठीक है। तो किसी चीज़ के परे चले जाना, एक सीमा होती है, एक लिमिट होती है, उसके ऊपर निकल जाना, ठीक है। जैसे मान लो आप की कोई एक लिमिट होगी पढ़ने की या कुछ भी करने की, तो उस लिमिट से ऊपर आपने कुछ किसी काम को कर दिया तो आप ओवरशूट कर गए, ठीक है। और उसके बाद अगर बात करें तो पार कर जाना, एक सेकंड रुकिए, हाँ, पार कर जाना मतलब एक शब्द में अगर बोलो तो इसको पार कर जाना आप कह सकते हो, ठीक है। बात करें इसके Synonym की तो सरपास कर जाना या एक्सीड कर जाना किसी चीज़ से। बात करें इसके एंटोनिम की तो चोक कर जाना या अंडर लिमिट रहना, मतलब चोक कर जाना, नीचे ही रहना, अंडर लिमिट मतलब नीचे लिमिट के अंदर ही रहना, ठीक है। सेंटेंस में इसका यूज देखें तो the department may overshoot its cash limit, तो जो डिपार्टमेंट है वो शायद अपनी कैश की लिमिट को ओवरशूट कर जाएगा, जो उसके पास कैश होना चाहिए वो उससे ज़्यादा कैश उसके पास आ जाएगा, ऐसा बोल रहा है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला जो वर्ड है वो है मल। मल एक वर्ब होती है, इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है थिंक अबाउट फैक्ट, प्रपोजल और रिक्वेस्ट डीपली एंड एट लेंथ, मतलब किसी चीज़ के बारे में बहुत गहराई से सोचना, आप मल कह सकते हो। मुल एक्चुअली में मुल बोलते हैं, मल नहीं बोलते हैं इसको, मल तो अलग चीज़ हो जाती है, इसको मुल कहते हैं, एम यू डबल एल मुल, ठीक है। एक तथ्य, प्रस्ताव या अनुरोध के बारे में गहराई से लम, और लंबाई से सोचना, बहुत डीपली थोरोली उसको स्टडी करना या सोचना उसके बारे में, ठीक है। एक शब्द में कहें तो विचार विमर्श करना कह सकते हो आप इसको। बात करें इसके Synonym की तो पॉन्डर करना या कंटेम्पलेट करना। बात करें इसके एंटोनिम की तो इग्नोर करना या ओवरलुक कर जाना। ओवरलुक मतलब ऊपर ऊपर से ही देख लेना, इग्नोर कर देना उस चीज़ को, ठीक है। सेंटेंस में इसका यूज देखें तो she began to mull over various possibility, तो वह जो है अब बहुत सारी जो पॉसिबिलिटी है उसके बारे में सोचने लगी है, विचार करने लगी है, ठीक है, ऐसा बोला गया है इस सेंटेंस में। चलिए आगे देखते हैं। अगला जो वर्ड है वो है हेराल्ड। हेराल्ड एक वर्ब होता है, इसका क्या मतलब होता है? To be a sign that something is going to happen soon, मतलब कोई ऐसी चीज जो हाल ही में होने वाली है, जल्द ही होने वाली है, कोई ऐसी, उसके संकेत अभी से मिलने लग गए हैं, ठीक है, तो वो होती है हेराल्ड, ठीक है। एग्जाम्पल कोई भी आप ले सकते हो, कोई इवेंट है जो लगा हुआ है तो आपको पहले से पता चल रहा है कि उस इवेंट के लोग कितने इच्छुक हो रहे हैं। जैसे अभी राम मंदिर जब बना तो उसमें कितने लोग ऑलरेडी मतलब उस पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो संकेत मिलने लगे हाँ ये होने वाला है, ठीक है, ऐसा आप कह सकते हो। तो संकेत आप इसको एक शब्द में कह सकते हो। बात करें इसके Synonym की तो सिग्नल या इंडिकेशन, इंडिकेशन कह सकते हो, ठीक है। एंटोनिम की बात करें तो हाइड या सीक्रेट, छुपा हुआ है, पता नहीं चल रहा कुछ उसके बारे में, ऐसा बोल सकते हो। बात करें इसको सेंटेंस में कैसे यूज किया गया है तो the early flower are herald of spring, मतलब जो स्टार्टिंग के जो जब फूलों पेड़ों में जब फूल आने लगते हैं तो ये समझ में आ जाता है धीरे धीरे कि अब बरसात आने वाली है, ऐसा बोला गया है, ठीक, इस सेंटेंस में। चलिए आगे देखते हैं। अगला जो वर्ड है टेनुअस। टेनुअस एडजेक्टिव होता है एक, इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है वेरी वीक और अनसर्टेन, कोई चीज़ बहुत ही कमजोर है, अनिश्चित है, वो बहुत ही फ्रजाइल ऐसा बोल सकते हो आप उसको। फ्रजाइल भी एक टर्म होता है Synonyms इसका भी लेकर आया हूँ मैं। तो कोई चीज़ कमज़ोर है, चाहे वो सिचुएशन हो चाहे वो पर्सन हो, कोई भी हो सकता है, ठीक है। तो वो होती है टेनुअस, ठीक है। एक शब्द में कहें तो कमज़ोर आप इसे क्या बोल सकते हो। Synonyms की बात करें तो फ्रजाइल है या फ्लिमजी है, ठीक है, फ्लिमजी। और एंटोनिम की बात करें तो कन्विंसिंग है और स्ट्रॉन्ग है, बहुत ही पावरफुल बोल सकते हो आप इसको, ठीक है। एक शब्द में अगर मतलब सेंटेंस में इसका यूज देखें, the connection between Mohit story and what actually happened was tenuous, मतलब मोहित ने जो बताया और एक्चुअली में जो हुआ उन दोनों के बीच जो कनेक्शन था ना वो बड़ा टेनुअस था, बड़ा कमजोर था, बड़ा वीक था, मतलब एग्जैक्टली वो चीज़ नहीं हुई थी, या एग्जैक्टली नहीं हुई थी, थोड़ी बहुत हुई थी, बहुत ज़्यादा नहीं हुई थी, टेनुअस है, कमजोर बोल सकते हो, ठीक है। तो वही मैंने बताया सिचुएशन या पर्सन कोई भी हो सकता है टेनुअस, ठीक। चलो आगे देखो, अगला जो वर्ड है वो है क्विक, क्विक इसको बोलते हैं, नाउन है ये, ठीक है। इसका मतलब होता है strong thing that happens by chance, मतलब कोई ऐसी चीज, सॉरी स्ट्रॉन्ग नहीं स्ट्रेंज होगा, strange thing that happens by chance, मतलब कोई चीज ऐसी जो आपने सोची नहीं थी वो अचानक से हो गई, तो वो होती है क्विर्क, ठीक है। एक शब्द में से कहें तो असामान्यता कह सकते हो, मतलब एबनॉर्मेलिटी कह सकते हो उसको कि एबनॉर्मल है वो चीज़ आपके लिए, ठीक है। Synonyms की बात करें तो पिक्युलैरिटी और ऑडिटिटी, मतलब कोई चीज़ और नॉर्मल नहीं है, ठीक है, ऑड है वो, हर चीज़ से अलग है, ठीक है। और एंटोनिम की बात करें तो नॉर्मेलिटी है, यूजुअलनेस है, मतलब कि कोई चीज़ बहुत नॉर्मल है, बहुत यूजुअल है, ये होता ही रहता है, ऐसा बोल सकते हो, ठीक है। सेंटेंस में इसका यूज देखें तो by a strange quirk of fate they met again several year later, बहुत ही स्ट्रेंज क्विर्क हुआ, असामान्यता हुई जिसमें कि उन्होंने वो मतलब सात आठ साल बाद, मतलब कुछ साल बाद, सेवरल ईयर बोला है तो कुछ सालों बाद उनका दोबारा मिलना हो गया, बड़ा स्ट्रेंज थिंग हुआ कि वो कुछ सालों बाद दोबारा फिर मिले, ठीक है, ऐसा इस सेंटेंस में बोला गया है। चलिए आगे देखते हैं, अगला जो वर्ड है वो है विनडिकेट। विनडिकेट वर्ब होती है, इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है to prove that something is true और that you were right about doing something. तो किसी चीज को प्रूव करना कि सही है या आप उसको लेकर सही थे, ठीक है, वो होता है विंडिकेट करना, ठीक है। मतलब किसी और से कहना कि भाई मैंने जो कहा था वो चीज़ सही हो गई, ठीक है, यह साबित करने के लिए कि कुछ सच है या आप कुछ करने के बारे में सही थे, ठीक है, आप, हम जो सोच रहे थे वो चीज़ सही थी। जैसे आप लोग प्रिडिक्शन करते स्टॉक मार्केट में कि इस पे शेयर लगा दो, ये कर दो, वो कर दो, तो कई बार वो सही हो जाता है, तो उसको उस टर्म पे बोल सकते हो आई विंडिकेटेड दैट, ऐसा बोल सकते हो आप, ठीक है, वहाँ पे। चलिए, उचित ठहराना, अपनी बात को सही साबित कराना, ऐसा बोल सकते हो एक शब्द में इसको। Synonyms की बात करें तो जस्टिफाई करना या डिफेंड करना, ठीक है। एंटोनिम की बात करें तो कन्विक्ट करना या ब्लेम करना, मतलब उस चीज़ को जस्टिफाई ना कर पाना, ठीक है, कन्विक्ट कन्विक्ट जाना, उसके उसके आप कन्विक्ट हो गए भाई ये गलत हो गई आपसे, ऐसा बोल सकते हो आप उसको, ठीक है। सेंटेंस में इसका यूज देखें तो they these discoveries vindicate their story, तो आज ये जो डिस्कवरीज हैं ये उनकी जो थियरी थी उसको सही साबित ठहरा रही है, ठीक है, ऐसा बोला गया है इस सेंटेंस में, ठीक है। चलिए आगे देखिए, अगला जो वर्ड है एब्निगेशन। एब्निगेशन नाउन होता है, इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है द एक्शन ऑफ रिनाउंसिंग और रिजेक्टिंग समथिंग। तो कोई ऐसा एक्शन जो किसी पर्टिकुलर चीज को रिजेक्ट करता हो, मानता ही ना हो, ठीक है, वो होता है एब्निगेशन, मतलब रिजेक्ट करना, ऐसा बोल सकते हो। किसी चीज को त्यागना या अस्वीकार करने करने का कार्य होता है एब्निगेशन, ठीक। एक शब्द में कहें तो नकारना या त्यागना कह सकते हो।
Synonym की बात करें तो रिजेक्शन या रिफ्यूजल हो जाएगा। एंटोनिम की बात करें तो इंडल्जेंस या एक्सेप्टेंस, मतलब उस चीज़ में इन्वॉल्व हो गए, इंडल्जेंस मतलब होता है इन्वॉल्व होना, ठीक है, तो उस चीज़ में इन्वॉल्व हो गया, उस चीज़ को एक्सेप्ट कर लिया, ऐसा बोला जाएगा, ठीक। सेंटेंस में यूज देखें इसका तो it is a heart warming, heart warming लिखा है, it is a heart warming tale, tale मतलब होता है story of courage and abnegation. तो ये एक बहुत ही दिल को छू देने वाली, छू लेने वाली कहानी थी उनके एबनिगेशन की, उनके करेज की, ठीक है, उनको न, उन्होंने जो त्याग किया उसकी, और उनका जो करेज था, उनका जो हिम्मत था उसकी, ठीक है, ऐसा बोला गया है इस सेंटेंस में, ठीक। चलिए आगे देखते हैं, अगला जो वर्ड है वो है मेटल। मेटल एक नाउन होता है, इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है person ability to cope with with difficulties. मतलब एक पर्सन, देखो एक श, एक जब मैं अभी जब हमारा जो क्लर्क का पेपर हुआ था तो एक पर्सन थे, उन्होंने पूछा था मुझसे कि कोप अप होता है या कोप होता है, तो मैंने उनको बताया था कोप होता है, कोप अप गलत होता है, ठीक है। तो कोप अप हम लोग यूज़ करते हैं लेकिन वो गलत होता है, कोप हमेशा अकेले ही आता है, ठीक, इस बात का ध्यान रखना। तो person ability to cope with cope well with difficulties, तो किसी पर्सन की एबिलिटी कि वो कितनी आसानी से, कितने अच्छे ढंग से किसी डिफिकल्टी से डील करता है, मैनेज करता है किसी डिफिकल्टी, किसी परेशानी को, तो वो होता है मेटल करना, ठीक है। एक शब्द में अगर कहें तो दिलेरी आप कह सकते हो उसको, ठीक है। उसके बाद बात करें इसके Synonym की तो रेजिलियंस या स्पिरिट कह सकते हो आप Synonym में इसके, और एंटोनिम की बात करें तो इंटेलिजेंस या एक्सेप्टेंस इसको आप बोल सकते हो। बात करें सेंटेंस में इसको कैसे यूज़ किया गया है तो इट इज़ हर्ट, एक सेकंड सॉरी सॉरी यहाँ पर ये गलत है, ये सेंटेंस वही आ गया है पुराना पुराना वाला। तो मेटल का कोई एक सेंटेंस अगर आप लोग फ्रेम कर पाओ तो फ्रेम करके कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, अदरवाइज मैं कर देता हूँ कि a person's mettle is important for surviving in today's era. तो एक पर्सन, एक इंसान की एबिलिटी, डिफिकल्टी अगर उनके अंदर है, एबिलिटी से डील करने की चाहत, ऐसा बोल सकते हो, ठीक है। अगर एबिलिटी से अच्छे से डील कर लेगा वो, किसी भी एबिलिटी का डिफिकल्टी से अच्छे से डील कर लेगा, तो वो आज के एरा में सर्वाइव कर लेगा अच्छे से, ठीक है। तो ये एक छोटा सा सेंटेंस मैंने बनाया है अभी आपके सामने, तो ऐसे आप भी ट्राई कर सकते हो कमेंट बॉक्स में, ठीक है। चलो तो गाइज आज इतने ही वर्ड थे मेरे मेरे पास, दो इंपॉर्टेंट वर्ड लेकर आया हूँ आपके लिए, एक है विंडिकेट और एक है हर्डल। अभी जैसे मैंने आपके सामने सेंटेंस बनाया तो आप ऐसे भी आ, कर सकते हो कि इसके Synonym एंटोनिम दोनों, और एक सेंटेंस आप फ्रेम करके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, ठीक है। तो फिलहाल वीडियो में इतना था, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, God bless you all.